यह मेरा फर्स पाइथन टुटोरियल है आप सबों के लिए और यह टुटोरियल में हिंदी में बनाने जा रहे हूं जिससे आप लोग को यह इसली समझ में आए और अब आप लोग जो है अपना पहला पाइथन प्रोग्राम बनाने जा रहे हैं तो आप लोग देख सकते हैं कि मैंने यह पर पाइचांप एडिटर यूज किया है और आप लोग इसको इसली डाउनलोड कर सकते हैं इस्टॉल कर सकते हैं इसको हम लोग उस करेंगे अपने प्रोग्राम्स मताने के लिए और आप हैसे आपको सारी चीज़े जहां पर सटेबल और आप लोग स्टार्ट करते हैं अपनी Python programming journey ठीक है तो सबसे पहले दिखें यहाँ पर मैंने एक पाइचा प्रोजेक्ट पहले से बना के रखा हुआ है जिसका नाम है tutorial तो आप लोग भी पहले ऐसा एक प्रोजेक्ट बना लेंगे और simply यहाँ पर file में जाके आप new करके project create कर लीजे तो यहाँ पर आपका project create हो जाएगा ठीक है so there is an option यहाँ पर file new project ठीक है तो इससे आपका एक नया project ready हो जाएगा and after that हम यहाँ पर मैंने पहले से बना के रखा हुआ है तो इसको हम लोग right click करते हैं यहाँ पर हम जाएगे new में और क्योंकि हम python program बना रहे हैं तो हम यहाँ पर python file को select कर लेंगे ठीक है तो यह simply आप python file select करें यहाँ पर अपने program का जो भी नाम देना चाहते हैं वो नाम आप यहाँ पर दे देंगे हमने यहाँ पर task word दिया है इसके बाद आप enter की press करेंगे और यह आपको space मिल गया जहाँ पर के आप अपना program type कर सकते हैं और edit कर सकते हैं ठीक है तो सबसे पहले जैसे कि हम normally सारी languages जब start करते हैं बनाना तो हम सबसे पहले hello world print करते हैं तो यहाँ पर हम python में भी सबसे पहले हम hello world print करेंगे तो इसके लिए simple सी command होती है यहाँ पर print ठीक है उसको हम यहाँ पर use करेंगे और print command में हम यहाँ पर simply double quotation marks आप लगाएंगे because आप message दे रहे हैं यहाँ पर string दे रहे हैं तो हमें यहाँ पर double quotation marks include करना पड़ेगा तो इसके अंदर हम लिखते हैं hello world चीक है like this और बस इसके बाद यहाँ पर आपने यह notice क्या होगा अगर आप पहले भी किसी language में काम कर चुके हैं तो आपने यह notice क्या होगा कि यहाँ पर कोई भी void main या public static void main जैसे की Java में होता है ऐसा कुछ भी हमें यहाँ पर use करने की जव पर हम लोग यहाँ पर select करेंगे run और क्योंकि हमारा task 1 है तो हम यह task 1 select करेंगे और यह देखिए simply program run हो गया और यहाँ पर आप bottom में output देख सकते हैं hello world ठीक है it is as simple as that अब एक और चीज़ है यहाँ पर मैं आपको जो बताना चाहती हूं वो यह है कि यहाँ पर जो भी what is string actually string क्या होती है तो string एक sequence of characters होता है जो कि हम double quotation marks के अंदर रखते हैं या फिर उसको हम enclose करते हैं single quotation marks में तो चाहें आप double quotation marks भी आप use कर सकते हैं और आप single quotation marks भी single quotes भी आ और हम कहेंगे hello viewer okay तो यहाँ पर अब हमनी क्या कर रहा है single quote लगाया है again I am going to run it run task 1 यह देखिए hello world hello viewer ठीक है तो इसमें हम कुछ भी उसकर सकते हैं फिर double quote भी और single quote भी अब इसका क्या use है actually देखिए इसका यह use होता है कि अगर हम single quote और double quote दोने यूस कर सकते हैं तो अगर ह हम अपनी स्ट्रिंग में जो भी मैसेज हम प्रिंट कराना चाहते हैं जो भी मैसेज हम स्ट्रिंग में रखना चाहते हैं उसमें अगर पहले से कोई double quotation mark है तो उसको भी हम easily print कर सकते हैं उसको भी हम स्ट्रिंग में include कर सकते हैं इसी तरीके से अगर हमारी स्ट्रिंग में पह वेल्कम टू अब यहां पर देखिए मैं डबल कोटेशन मार्क की उसके अंदर इस वेल्कम टू लेक्चर लूप्स एंड लाइक दिस चानल ठीक है तो अगर हमने इसको रन किया तो इस तरीके से हम डबल कोटेशन मार्क भी इसमें यूज कर पा रही हैं यह देखिए और इन दे सेम वे अगर अब हम चाहते हैं कि हमारे इस्ट्रीम में कोई इस बार हम डबल कोट यूज करेंगे और उसको इंक्लूट कर लेंगे इस तरीके से हम यहाँ पर दोनों डबल कोटेशन और सिंगल कोटेशन मार्क यूज कर सकते हैं तो यह आपका पहला प्रोग्राम बन चुका है सक्सेस्फुली अब हम जाते हैं दूसरा प्रोग्राम बनाएंगे अगें यहाँ पर प्रोजेक्ट पे राइट क्लिक करिए अब नियू अगें सेलेक्ट पाइटन फाइल गिवर नीम टो यूर प्रोग्राम अपने प्रोग्राम को कोई नाम दीजेए आप यहाँ पर तास्टू और इस तरीके से हम दूसरा प्रोग्राम टाइप करेंगे तो इसमें मैं आपको बताऊंगे कि कैसे आप यूजर से इ होता है और जैसे c in होता है c++ में उसी तरीके से input method होती है जो यूजर से input ले सकती है और उसको हम यूज कर सकते हैं अपने प्रोग्राम में इतने expressions में कहीं पर भी हम उस user input को जो है यूज कर सकते हैं तो कैसे इसको करना है मैं आपको बताती हूँ तो सबसे पहले हम यहाँ पर एक variable ले लेंगे name equal to और उसको हम initialize करतेंगे अब initialize करने का मतलब क्या होता है initialize करने का मतलब जब हम पहली value first value कभी भी हम variable को assign करते हैं तो उसको हम कहते हैं initialization ठीक है तो यहाँ पर हमारा initialization हो गया है अब हम यहाँ पर लिख देंगे name equal to अब हम इतनी input method यहां से use करेंगे ठीक है तो हमें जरूरत क्यों पड़िए यहां पर variable लेने की इसलिए जरूरत पड़िए क्योंकि जैसे जो भी input user हमें देगा assign करेगा input user देगा वो जो input होगा उसको हमें कहीं न कहीं रखना पड़ेगा तो वो रखने के लिए यह variable हम दें आपर लिया हूँ है name तो name basically क्या है एक variable है और variable क्या होता है variable वो storage या space हमें provide करता है जहां पर कि हम अपना data या values को store कर सके तो variable is nothing but just a name given to a memory location जहां पर हम अपनी data values को store करेंगे और क्योंकि उसको access करने के लिए हमें कुछ चाहिए तो उसके लिए हमने ये name यूज़ किया हुआ है understand तो इस variable को आप कोई भी और भी name आप दे सकते है ठीक है variables और data types इसके बारे में हम लोग दूसरे अपना जो मेरा next tutorial है उसमें आपको बिल्कुल detail में बताऊंगी और अभी के लिए हम लोग इसको simply इतना समझ लेते हैं और आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर अब हम इसको print भी करना चाहते हैं तो हम इसको इस तरीकी से print कर देंगे अब देखते हैं यहाँ पर क्या हो रहा है पहले हमने name को initialize करा है फिर हमने input के तुरू name लेंगे और उसी name को जो user input करेगा वही हम print कर देंगे ठीक है तो यहाँ पर आते हैं हम run this time we have to run task 2 ना तो अब हम यहाँ पर select करेंगे run task 2 ठीक है तो task 2 में यह user input है तो यहाँ पर हम पहले input प्रोवाइट करना पड़ेगा तो हम इसको कोई नाम दे देते हैं जैसे मैंने यहाँ पर इसको नाम दे दिया है आरुष फिर मैं यहाँ पर enter की प्रेस करूंगी और देखिए जो नाम मैंने इसको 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 तो थोड़ा सा और interesting या user friendly बनाना चाहते हैं तो आप इसमें इस तरीके से कोई message भी include कर सकते हैं I know your name is ठीक है यहाँ पर आपको comma लगाना पड़ेगा और उसके बाद आप यहाँ पर variable का नाम दे देंगे ठीक है तो इसको फिर से हम लोग run करते हैं then task to again इस बार मैं दूसरा नाम देती हूँ आरो ही ठीक है दिखते हैं I know your name is आरो ही ठीक है डूसरा प्रोग्राम बनकर ready हो गया है simply आपने जो है user से input लिया है और उसको display करा है ठीक है एक और चीज में बताती हूँ अगर यह जैसे यह double से आ रहा है दो बार आ रहा है आरो ही और फिर नीचे फिर से एक message आ रहा है I know your name is ROE तो आप चाहे तो अपने पहले वाला जो आपने print statement लिखा था उसको हम लोग यहाँ पर comment में डाल सकते है तो यह जो hash symbol है वो use होता है comment के लिए जो भी चीज hash function case से start होगी hash symbol से sorry start होगी और या वो comment होगी तो वो execute नहीं होगी ठीक है it will not be executed देखो हम simply देख सकते है इसक I know your name is Rahul ओके तो इस time क्या हुआ है आपर देखे यह जो print name है वो comment में चला गया है इसलिए execute नहीं हो गया नहीं हुआ ठीक है तो यह इस तरीके से हमारा task to be complete हुआ now मैं आपको एक task 3 बताती हूँ फिर से जाना है project पे यहाँ पर new यहाँ पर हम एक और python file create करेंगे और एक और program हम आज बनाएंगे ठीक है यहाँ पर हम आपको print के साथ आप और क्या experiments कर सकते है थोड़े से वो हम आपको भी बताते है एक जीज जो है मैं आपको इसमें बतात life good day ठीक है अब हम लोग देखते हैं जब हम इसको run करते हैं run task 3 देखें hi and good day देखें यहाँ पर हमने कोई new line के लिए यहाँ पर हमने कुछ भी नहीं लिखा है फिर भी जो पहला print statement है वो पहली line में आ रहा है और दूसरा print statement जो है वो दूसरी line में आ रहा है तो python यह हमारे लिए करके रखता है करता है यह क्या करता है कि देखिए जितने भी आप print में अलग-अलग messages देंगे तो हर print अलग जो भी method है हर print statement का output जो है वो आपको अलग line में मिलेगा ठीक है अगर हम इसको दूसरी languages के साथ में compare करें तो जैसे Java में हमें print ln यूज करना पड़ता है C में यूज करना पड़ता है ठीक है यहां पर हमें ऐसा कुछ भी यूज करने की जुरूरत नहीं है अगर print statement आपने दूसरा दिया है तो उसका output वो automatically दूसरी line में ही आएगा विच जो Python है यह programmer friendly एक language है तो it is good for us तो हमको बार-बार print अलग या इस तरीकी की कोई भी चीज यहां पर यूज करने नहीं पड़ेगी और यह simply हमेशा आपको next line में ही output देगा ठीक है अब suppose आप इसको change करना चाहते हैं आप नहीं चाहते हैं कि यह high और good day जो है या जो भी दो आप printer statement दे रहे हैं वो अलग-अलग line में आए आप चाहते हैं कि वो same line में आए तो आप क्या करें करेंगे तो उसके लिए मैं आपको बताती हूं कि हम क्या कर सकते हैं ठीक है तो मैं यहाँ पर लिखूंगी हेलो और यहाँ पर हम एक word यूज करेंगे यहाँ पर end end equal to यह देखिए हम जिससे end करना चाहते हैं वो हम यहाँ पर mention कर देंगे जैसे मैं इसको end करना चाहते हूं मैं इसको new line से end नहीं करना चाहते हूं मैं इसको comma से end करना चाहते हूं तो मैंने यहाँ पर लिख दिया print end equal to comma अब next line में suppose I want to write how are you and then simply again and this time मैं इसको end करना चाहती हूं एक question mark से तो मैंने यहाँ पर लिख दिया question mark ठीक है यहाँ पर आप यह भी देख सकते हैं अगर आप पहले जावा सी में यहाँ सी में work करते तो तो देखिए यहाँ पर हमें same column लगाने की भी कोई जूरती है ठीक है तो फिर यहाँ पर हमने इसको run करा और run task 3 यह देख question mark से ठीक है तो इस तरीके से हम लोग कर सकते हैं अब इसी का मैं अगर आपको y से वर्सा करना है मतलब क्या कि मैं यहाँ पर दे रही हूँ कुछ strings जो एक ही statement में है एक ही print statement में है लेकिन हम उसको अलग-अलग line में print करना चाहते हैं तो हम क्या करेंगे we will use especially this escape character slash n java and then slash n php then slash n python अब देखिए यहाँ पर हमने slash n लगा दिया है फिर से run task 3 करिए यह देखिए java next line में आ है क्योंकि यहाँ पर slash n लगा हुआ है ठीक है फिर java उसके पाद again slash n तो फिर से new line change हुई php और फिर हमने slash n लगाया तो फिर यह new line change होगी python ठीक है अब simply अगर यह तो हो गई new line की बात अगर आप से थोड़ा सा submit tap space देना चाहते हैं तो आप यहाँ पर slash t यूज़ कर लिज़ें ठीक है tap space के साथ में tap space जो है इसमें प्रोवाइट कर रहा है और new line नहीं प्रोवाइट कर रहा है तो यह सारे experiments हो गए जो हम print के साथ कर सकते हैं तो अब आप लोग programs बिनाईए python में और next tutorial में हम आपको बताएंगे कि variables को कैसे use करना है expressions कैसे बनाने हैं and further till then read learn and grow बाबाई सकते हैं